नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Profit study में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Railway Apprentice 2023 के अंतर्गत आप सभी को पता है कि RCF rail coach factory Kapurthala का जो भर्ती का नोटिफिकेशन है वो रिलीज कर दिया गया है। टोटल पोस्ट का बात करें तो 550 पोस्ट पे इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया। पर यहाँ पे जो इसका ऑफिशियल लिंक है वो तो एक्टिव कर दिया गया है, पर यहाँ पे फॉर्म फिल में बहुत सारा प्रॉब्लम देखने को आ रहा। किसी का रजिस्ट्रेशन होने के बाद जो ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद वो इनवैलिड बता रहा, तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा और जो प्रॉपर इसका साइट है कब से रन होगा, कब से प्रॉपर आपका फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएगा, तो आज की इस वीडियो में हम डिटेल से देखेंगे। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। उससे पहले जो लोग भी चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि हर तरह का भर्ती का इन्फॉर्मेशन आप सभी को देखने को मिलते रहे। इसके साथ साथ अगर आपने अभी नोटिफिकेशन वाला वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर लीजिएगा, वहां पर आपको फुल डिटेल से बताया गया है कि पूरा इसका प्रोसीजर क्या है, कौन कौन से ट्रेड वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि किसको फीस देना है, मेरिट वगैरह का क्या सीन है नहीं है, मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा, सारा कुछ डिटेल से बात किया गया है। तो चलिए सीधे चलते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। तो देखिए हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए हैं, ministry of railway government of India rail coach factory Kapurthala. आप जब स्क्रॉल करके आप नीचे बढ़ोगे तो थोड़ा सा यहाँ पे जो लास्ट डेट दिया है उस पर एक बार ध्यान से देखिए। यहाँ पे देखिए लास्ट डेट आपको बोला गया है कि 4 मार्च 2023 तक सभी कैंडिडेट ऑल ओवर इंडिया से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये ऑल इंडिया लेवल का वैकेंसी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ कुछ ही स्टेट वालों को मौका दिया गया है, ऐसा नहीं है। 550 पोस्ट पे आपका जो भर्ती निकाला गया ऑल इंडिया पे, हालांकि पोस्ट है वो थोड़ा कम है पर ये ऑल इंडिया एलिजिबल है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आता है कि जो ऑनलाइन आपका साइट है वो कब से चलना शुरू हो जाएगा, तो लास्ट डेट आपका दिया है 4 मार्च 2023। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका आज मतलब पाँच फेब से पाँच फरवरी से आपका ये उम्मीद है कि इसका जो फॉर्म है वो सही से भराना स्टार्ट हो जाएगा। पाँच फेब नहीं फरवरी मतलब आज शाम के या फिर कल सुबह से इसका जो साइट है पूरा स्मूथ चलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि कोई भी फॉर्म आता है तो उसके लिए तीस दिन का आपको समय दिया जाता है। तो लास्ट डेट आपका चार है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे काउंट कर लो तो पाँच तारीख से आपका फॉर्म जो है भराना स्टार्ट हो जाएगा। पाँच तारीख के शाम से आपका साइट, हालांकि साइट चल रहा है पर साइट बहुत स्लो चल रहा है, रजिस्ट्रेशन यहाँ पर नहीं हो पा रहा। रजिस्ट्रेशन हो रहा तो जो भी कैंडिडेट लॉग इन कर रहे हैं तो वहाँ पे इनवैलिड बता रहा है, क्राइटेरिया इनवैलिड, पासवर्ड वगैरह यहाँ पे बता रहा है। तो पाँच के शाम नहीं तो छः तारीख के छः फरवरी के सुबह से इसका जो साइट है प्रॉपर यहाँ पे चलना शुरू हो जाएगा। तो चलिए एक बार कौन कौन से ट्रेड वाले हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। हालांकि प्रीवियस वीडियो में इसके रिगार्डिंग डिस्कस तो किए थे डिटेल के साथ, फिर भी यहाँ पे शॉर्ट डिटेल एक बार देख लीजिए। फीटर है, वेल्डर है, मैकेनिस्ट है, पेंटर है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, AC and refrigerator mechanic. Total सात ट्रेड वालों को अपॉर्चुनिटी दिया गया है। अनरिजर्व में बात करें तो दो सौ अस्सी है, एसटी में बात करें तो तिरासी, एसटी में बात करें तो चालीस, ओबीसी में बात करें तो एक सौ सैंतालीस। टोटल आपको पाँच सौ पचास पोस्ट पे apprenticeship का भर्ती का notification rail coach factory Kapurthala की तरफ से रिलीज किया गया है। अब बहुत सारे कैंडिडेट का ये डाउट है कि फाइनली कितना परसेंट वाला इसमें अप्लाई कर सकता है। तो इसके रिगार्डिंग हम प्रीवियस ईयर का आपको कट ऑफ का भी वीडियो जो है प्रोवाइड कर दिए थे कल की डेट में। अगर वो वीडियो नहीं देखें तो अप्लाई करने से पहले जरूर से जरूर देख लीजिएगा कि आपका उतना पार्टिकुलर अगर परसेंटेज है तो ही फॉर्म अप्लाई करिएगा, नहीं तो, क्योंकि आप सभी को पता है कि सीट भी बहुत कम है, मात्र पाँच सौ पचासी सीट निकाला गया, ऐसा नहीं कि दो हज़ार तीन हज़ार सीट रहता है, तो थोड़ा सा कट ऑफ जो है कम जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि कट ऑफ जो है वो भर्ती के ऊपर भी बहुत डिपेंड करता है। अगर जो सीट है वो ज़्यादा रहता है तो कट ऑफ थोड़ा कम देखने को मिलता है, सीट अगर कम रहता है तो कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है। ये करस्पॉन्डिंग एक दूसरे के, अगर सीट ज़्यादा तो कट ऑफ कम, तो सेम आपका ऐसा रूल इसमें देखने को मिलता है। तो बाकी वो वीडियो देख लीजिएगा कट ऑफ के रिगार्डिंग फुल डिटेल से उसमें बताया गया है कि किस ट्रेड का कितना कट ऑफ आपको वहां पे गया है। बाकी अगर आप बोलोगे तो इसके रिगार्डिंग हम एक सेपरेट वीडियो भी ले आएंगे कि किस ट्रेड वालों को कितना कट ऑफ होने के बावजूद कितना एवरेज उसका बन रहा तो ही उसको फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, अन्यथा नहीं करना चाहिए। क्योंकि आप सभी को पता है कि अगर आप अनरिजर्व और ओबीसी से बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पे सौ रुपये का प्रोसेसिंग फीस बोल सकते हो, एप्लीकेशन फीस बोल सकते हो, वो आपको देना पड़ेगा। अगर आप एस टी, एस सी और पीडब्ल्यूडी फीमेल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको कोई भी फीस देना नहीं पड़ेगा। तो अनरिजर्व ओबीसी वालों को थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, क्योंकि हर बार जितनी भी भर्ती आता है सिर्फ अनरिजर्व ओबीसी वालों को सौ रुपये यहाँ पे एप्लीकेशन फीस के रूप में चार्ज किया जाता है। तो बाकी यहाँ पे बात रहा कि एप्लीकेशन का, तो मैंने बता दिया कि आज शाम से नहीं तो कल सुबह से आपका साइट जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से रन करना शुरू हो जाएगा। एक दो दिन के अंतर्गत इसका जो भी प्रॉब्लम है सारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी जो भी आपका प्रॉब्लम होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। मिलेगा आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।